नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि अभी हाल ही के अंदर Israel के अंदर भारतीय मजदूर की जान चली गई। अब वो कैसे गई? एक anti tank missile जो है वो उस व्यक्ति के पास आके गिरती है, जिससे क्या होता है कि उसकी मौत हो जाती है। और साथ ही साथ दो जो अलग व्यक्ति उसके साथ जो काम कर रहे थे वो भी भारत के ही थे, उन वो जो है वो घायल हो जाते हैं। अब यहाँ पर केवल ये इंसिडेंट्स नहीं है कि अकेले Israel के अंदर ही जान गई है, क्या और कहीं नहीं गई। अभी कुछ टाइम पहले Russia से भी खबर आई थी कि दो लोगों की मौत हो गई है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। न्यूज़पेपर के अंदर उसके बारे में बताया गया है इंडियन एक्सप्रेस के अंदर। और एक साथ ही साथ एक एडवाइजरी भी आप लोगों के लिए यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ जो न्यूज़पेपर में ही दी गई है कि कैसे जो लोग जो हैं अपने फ़ायदे के लिए ही, मतलब भारत के ही लोग अपने फ़ायदे के लिए दूसरे लोगों को वहाँ पर मतलब दूसरे देश में भेजकर पैसे के लालच में उनकी जान को खतरे में डाल देते हैं। तो इन सब चीज़ों को भी हम देखेंगे। और देखिए कैसे हालात हैं विदेशों के अंदर भारतीयों को, इसको भी हम देखने वाले हैं। अब यहाँ पर एक सबसे बड़ा सवाल आता है कि ये लोग जो हैं वो बाहर जाते ही क्यों हैं। देखिए क्या होता है कि कभी-कभी हमारे ही देश में ज़्यादातर हम देखने को मिलता है, हमें बहुत ज़्यादा रेमिटेंसेस, मतलब कि बाहर जो गए लोग हैं हमारे देश के अंदर अपने परिवार के पास जो पैसा भेजते हैं, यानी रेमिटेंसेस जिनको कहते हैं, वो हमें बहुत ज़्यादा प्राप्त होता है। लेकिन हमें ये देखना है कि क्या हमारे देश में वो सुविधाएँ या फिर वो जॉब क्रिएशन हम नहीं कर पा रहे हैं कि ये जो लोग हैं वो बाहर जाने के लिए मजबूर हो रहे हैं। इन सब चीज़ों को भी हम देखेंगे। खैर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए एक Kerala मैन जो है जिनका नाम है Nibin Maxwell, इकतीस साल के युवा थे। अब यहाँ पर क्या हुआ, इनकी मौत होगी और इनके साथ जो दो अदर इंजर्ड हुए हैं northern Israel के अंदर एक मिसाइल आके गिरती है। Hezbollah जो है वो यहाँ पर इसकी जिम्मेवारी लेता है, एक शिया मिलिटेंट ग्रुप है ये, इसको भी हम जानेंगे कि एक तो Israel का नक्शा देखेंगे और हम देखेंगे Hezbollah कहाँ पे काम करता है, Lebanon, ये उत्तर Israel कौन सा हो गया, कहाँ पर क्या ये जहाँ पर Hamas से फाइट कर रहा है Gaza पट्टी के पास, क्या वहाँ पर ये हमला हुआ है या कहीं और हमला हुआ है, इसको भी हम देखेंगे। देखिए इससे पहले एक न्यूज़ आई थी कि हैदराबाद हैदराबाद का एक जो व्यक्ति है वो Russia के अंदर काम करते हुए उसको ज़बरदस्ती रशियन वॉर के अंदर, रशियन यूक्रेन वॉर के अंदर उसको लाया गया, जिससे उसकी क्या हो जाती है वहाँ पर मृत्यु हो जाती है। इसको भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए ये जो Russia के अंदर भेजा गया एक व्यक्ति यहाँ पर अभी फ़िलहाल एक नौ जनवरी, नौ नहीं, नौ जनवरी नहीं, नौ मार्च 2024 को एक न्यूज़ आती है जिसके अंदर बताया जाता है कि कैसे ट्रैवल एजेंट जो है वो लोगों को स्टूडेंट वीज़ा के नाम पर यहाँ पर Russia भेज रहे हैं और उनको ज़बरदस्ती इस वॉर के अंदर धकेल रहे हैं, जो उनकी जान के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरे का काम कर रही है।
यहाँ पर भी आपको संभलने की जरूरत है और आपके आसपास कोई जानने वाला, पहचानने वाला अगर यहाँ वो सोच रहा है कि मैं बाहर देश जाऊंगा क्योंकि Russia के अंदर ये ये अपॉर्चुनिटी दी जा रही है, तो कहीं ना कहीं एक बार जरा जांच कर लीजिए कि वो सही है या वो गलत हैं, क्योंकि काफ़ी सारे फेक प्रोमिसेस यहाँ पर किए जा रहे हैं। ये जो व्यक्ति यहाँ पर गए थे एक फेक प्रोमिस के चलते ही जो है वो Russia पहुंचा था। खैर, आज हम बात कर लेते हैं कि Kerala में जो ये व्यक्ति थे इनके साथ जो हुआ या इनके साथ जो दो अदर व्यक्ति थे उनके साथ जो हुए हैं उनके हालात कैसे हैं वहाँ पर। देखिए, Kerala के Kollam के एक इकतीस साल के व्यक्ति Nibin Maxwell इनका नाम है, इनकी मौत होगी। इनके साथ जो दो अन्य भारतीय थे, एक Joseph Melvin थे, एक Paul Melvin थे, वो कथित तौर पर Lebanon से, एक मिनट ये चल रहा है, हाँ, Lebanon से एक Hezbollah द्वारा दागी गई एक anti tank missile के सीमा के करीब गिरने पर एक ये जो काम कहाँ कर रहे थे, कृषि समुदाय था, एक मेसाव, मेसाव एक कृषि समुदाय था, यहाँ पर ये गिरे और जहाँ पर इनकी इनकी मौत हो गई। अब यहाँ पर ये आपको जानने की जरूरत नहीं है, सोमवार दोपहर, ये तो न्यूज़ से ही मैंने सीधा उठा लिया। अब New Delhi में जो इजरायली दूतावास है उन्होंने X यानी कि जो प्रीवियस ट्विटर हुआ करता था वहां पर ये लिखा कि Hezbollah ने शांतिपूर्वक जो कृषि श्रमिक थे, कृषि मजदूर थे, वो काम कर रहे थे और Hezbollah ने एक कार्यता, कार्य कायरतापूर्ण आतंकवादी हमला किया, जिससे क्या हुआ, Margaliot एक जगह है Israel के अंदर उत्तरी गांव में, जहां पर एक बाग में काम कर रहे थे, जहां इनकी मौत हो गई। जैसा कि Israel ने दक्षिण में Gaza के Gaza में Hamas के खिलाफ अपना अभियान जारी रखा है, उत्तर में Lebanon के साथ उसकी सीमा पर भी लगातार हमले और बमबारी देखी गई है। एक बार तो जरा हम ये देखिए, ये यहाँ पर Israel के द्वारा जो है अपनी एक बात रखी गई, जैसे ही ये न्यूज़ सामने निकल कर आई कि कैसे एक भारतीय की जान चली गई, तो उन्होंने कहा कि एक आतंकी हमला है, कायरतापूर्ण हमला किया है Hezbollah ने। Hezbollah के एक सिया मुस्लिम सिया जो है एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन है, उसके द्वारा ये काम किया गया है, शांतिपूर्ण ये काम कर रहे थे, खेती का काम कर रहे थे। अब यहाँ पर देखिए, एक मिनट में पहले आता हूँ आपको वो जगह दिखा देता हूँ। तो ये हो गया Israel, यहाँ पर पड़ती है, देखिए ये है Gaza, यहाँ पर तो हमला हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर Israel ने पूर्ण रूप से अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है। अब उत्तर की तरफ चलेंगे ना तो देखिए एक नॉर्थ, ये हो गया साउथ, यहाँ हो गया वेस्ट, यहाँ हो गया ईस्ट, ठीक है। ऊपर की तरफ चलेंगे ना, ऊपर की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ ये एक छोटी सी जगह देखिए ये रही, यहाँ पर इसको आप अगर बड़े में देखेंगे तो यहाँ देखिए Margaliot, ये वो जगह है, ठीक है। ऊपर की तरफ Lebanon है, Lebanon ने भी जो ऊपर की तरफ नहीं उत्तर की तरफ इसकी सीमा साझा करता है, तो यहाँ पर क्या कर रखा है, इसने भी अटैक कर रखे हैं Israel के ऊपर। एक तरीके से Israel यहाँ पर भी टैकल करने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पर भी Gaza के अंदर जो है वो हमला कर रहा है। तो दो दो चीजें हो गई यहाँ पर, एक तरीके से Israel दो दो चीजों को हैंडल कर रहा है। तो I hope so आप लोगों को जगह समझ में आ गई कि कहाँ पर यह हमला हुआ है। अब देखिए Israel की Hezbollah की समस्या क्या है, पहले तो ये समझिए। देखिए 8 अक्टूबर को आपको पता है 2023 के अंदर दक्षिण Israel में जो क्या हुआ, Hamas के द्वारा वहां पर ऊपर से उड़कर आए, मतलब कि हवाई अटैक करते हुए, पैराशूट लगाते हुए, पैराग्लाइडिंग करते हुए वो सीधा जमीन पे Israel के अंदर प्रवेश करते हैं, वहाँ पर वो हमला करते हैं, होस्टेज बनाते हैं Israel की Israel के नागरिकों को और अपने साथ लेकर वो वापस पैलेस्टीन यानी Gaza के अंदर चले जाते हैं। तब से वो हमला हो रहा है। साथ ही साथ इस हमले का, हमले के अंदर जो साथ दिया था वो ईरान का समर्थित एक लेबनानी सिया राजनीतिक दल और एक आतंकवादी समूह है जिसका नाम है Hezbollah, इसने भी साथ दिया था। इसने क्या किया था, एक मतलब कि फिलिस्तीन के साथ अपनी एकजुटता दिखाते हुए Israel के अंदर रॉकेट की बौछार कर दी थी और तब से ये हमला चल रहा है। और Lebanon क्या कर रहा है, अपने Israel क्या कर रहा है, Lebanon के साथ अपनी 120 किलोमीटर की जो एक सीमा साझा कर रहा है, यहाँ पर भी लगातार हवाई और तोपखानों से हमला से इसका जवाब दे रहा है। लगभग 50 नागरिक और 200 Hezbollah जो फाइटर थे वो मारे गए हैं अब तक। ये एक रिपोर्ट कौन निकालता है, अल जजीरा जो नामक एक न्यूज़पेपर है, न्यूज़ एजेंसी है, वो अपनी एक रिपोर्ट यहाँ पर पेश करती है कि अब तक पचास, दो सौ Hezbollah जो है लड़ाके जो है वो मारे गए और 50 नागरिक जो है यहाँ पर मारे जा चुके हैं। और साथ ही साथ ये कहता है कि Hezbollah ने अब तक एक दर्जन यानी बारह, बारह के करीब जो है वो इजरायली सैनिकों और 5 जो वहाँ के सिविलियन हैं उनको मार डाला है। संयुक्त राष्ट्र की संस्था है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन, उसके अकॉर्डिंग माने तो 8 अक्टूबर से जो ये लड़ाई जारी हुई है उसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, दक्षिणी Lebanon से सतासी हजार, एट्टी सेवन थाउजेंड से जो लोग हैं वहां से विस्थापित यानी कि पलायन कर चुके हैं, वहां से निकल चुके हैं क्योंकि यहाँ पर हमला चल रहा है। अब दक्षिण में कहाँ पर देखिए, ये नॉर्थ तो पड़ गया इसका ऊपर की तरफ, लेकिन Lebanon ये तो नीचे की यानी इसका साउथ पड़ता है ना, तो इसके दक्षिण से यहाँ से वो जा चुके हैं, यहाँ से विस्थापित कर चुके हैं, रिप्लेस कर चुके हैं। रिप्लेस मतलब कि यहाँ से आ, कोई और नहीं आया है, ये जा चुके हैं, यहाँ से अपनी जगह बदल चुके हैं। क्लियर। अब देखिए Hezbollah की स्थापना कब हुई? देखिए Hezbollah की स्थापना हुई थी, एक गृह युद्ध चला था, लेबनानी गृह युद्ध, सिविल वॉर चला था 1975-90 के दौरान, तब इसकी स्थापना की गई थी। अब ये इसकी स्थापना एक्चुअल में एक तो Israel के विरोध में की गई थी, साथ ही साथ जो वेस्टर्न का जो प्रभाव था मिडल ईस्ट के अंदर उसके विरोध के रूप में भी की गई थी कि भाई यहाँ पर वेस्टर्न कल्चर नहीं आना चाहिए, एक यहाँ पर हो गया। और कहीं ना कहीं आप देखेंगे ना ये सिया ग्रुप है, लेकिन ये सुन्नी के जो एक हार्डलाइनर जो सुन्नी होते हैं ना कि भाई अपने धर्म को बहुत एक कट्टरपंथी जिनको माना जाता है, उनको पूर्ण रूप से ये फॉलो करते हैं, उन्हीं के तरीके से ये काम कर रहे हैं। Israel भी एक तरीके से दोनों को यानी कि एक बफर जोन बनाने की कोशिश कर रहा है कि जैसे तैसे जो है वो Lebanon के जो आतंकी संगठन है उसको दूर किया जाए, वहां पर भी वो हमले करने की कोशिश कर रहा है, उनके हमलों से बचने की भी कोशिश कर रहा है Israel. खैर ये सब चीज़ें हमने देख ली हैं। अब आते हैं कि Israel में भारतीय कामगार। अब कुछ ही टाइम पहले की बात है, शायद हफ्ता या 15-20 दिन पहले की बात होगी कि Israel ने दस हज़ार लोग जो है वो मांगे थे भारत से काम करने के लिए, एक लेबर लेबर क्लास के तौर पे मांगे थे भारत से कि आप हमें दस हज़ार लोग दीजिए क्योंकि हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गई है काम करने के लिए। अब ऐसा क्यों? देखिए Israel जो है उसकी अगर आबादी देखेंगे वो बहुत ज़्यादा कम है और वो बहुत ज़्यादा संघर्ष कर रहा है श्रम के मामले में, यानी लेबर की मांग को पूरा करने के लिए वो बहुत ज़्यादा संघर्ष कर रहा है। अब ब्लू कॉलर जॉब यानी मैनुअल काम के लिए तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा संघर्ष चल ही रहा है Israel के अंदर, यहाँ पर लेबर काम करने के लिए नहीं है, इतना समझ लो। सात अक्टूबर यानी कि जब तक हमला नहीं हुआ था वहां क्या था कि फिलिस्तीन और अरब जो प्रवासी थे, माइग्रेंट थे, यहाँ पर बहुत ज़्यादा बहुमत था इनका, मेजोरिटी के अंदर थे। लगभग अस्सी हज़ार फिलिस्तीनी अस्सी हज़ार फिलिस्तीनी जो थे अकेले Israel निर्माण यानी कंस्ट्रक्शन उद्योग में काम कर रहे थे। अब कंस्ट्रक्शन यानी लेबर का काम कर रहे थे अस्सी हज़ार फिलिस्तीनी। अब यहाँ पर हमला हुआ, हमला होने के बाद Israel ने क्या किया, हजारों फिलिस्तीनियों का वर्क परमिट जो है वो निलंबित कर दिया और कई सारे जो विदेशों के जो कर्मचारी थे वो भी यहाँ से दो देश छोड़कर चले गए। अब इससे क्या होगा, अब सोचिए इतने सारे कर्मचारी अगर बाहर जाएंगे, जो लेबर क्लास है वो बाहर जाएगी, तो यहाँ पर श्रमिकों की तो कमी आनी ही आनी थी। अब कमी आई थी, इन्होंने भारत से कहा कि आप जो है वो भारतीयों अब इन चीज़ों को पूरा करिए, और भारतीय कहीं ना कहीं इन चीज़ों को पूरा भी कर रहे हैं, इस कमी को भरने की कोशिश कर रहे हैं। Israel ने नवंबर 2023 के अंदर कृषि क्षेत्र में रोजगार के लिए वीजा देना शुरू किया था। अनौपचारिक अनुमान के अनुसार लगभग 800 भारतीय, मुख्य रूप से Kerala हो गया, तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, उत्तर प्रदेश से दिसंबर तक कृषि क्षेत्र में नौकरियां लेने के लिए यहाँ पर इस देश में चले गए थे। अब जबकि Israel में कृषि मौसम, देखे यहाँ पर जो मौसम है, जो एनवायरनमेंट कंडीशन है वो इतनी सही नहीं है, जिसके कारण क्या हुआ, इन्होंने एग्रीकल्चर वीज़ा पर रोक लगा दी, लेकिन अलग तरीके के वीज़ा निकालने शुरू कर दिए। जैसे कि कंस्ट्रक्शन के लिए इन्होंने वीज़ा निकाला, जिससे इन्होंने कहा कि दस हज़ार हमें कंस्ट्रक्शन वर्कर चाहिए, लेबर चाहिए, ताकि हम क्या है हमारा कंस्ट्रक्शन वर्क हमारे यहाँ पर चलता रहे। तो बहुत सारी एक तरीके के देखा जाए तो बहुत सारे लोग भारत से, उत्तर भारत से जो लोग हैं यहाँ पर Israel के अंदर गए। इतनी प्रक्रिया के अंदर मतलब आप देखिए बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स देखने को मिला था। अब ये रिस्पॉन्स भी काफ़ी चीज़ों को हमारे देश में उजागर करता है कि हमारे देश में लोगों के लिए पर्याप्त रोजगार नहीं है, अगर रोजगार है तो उनको वो सैलरी नहीं मिलती है उतनी। अब यहाँ पर देखेंगे कि इनको सैलरी कितनी मिल रही है, उसको भी हम मैं बताऊंगा कि एक अगर किसी ने नर्स का कोर्स कर रखा है, सबसे देखिए Israel के अंदर अगर किसी ने नर्स का कोर्स करके गया हुआ है तो उसको तो बहुत अच्छा खासा एक अमाउंट दिया जाता है Israel में, एक अच्छी रेपुटेटेड जॉब मानी जाती है, ऐसा समझ लीजिए। अब देखिए स्वास्थ्य, यही आ गया ना, employment in health care. Israel कैसा एक देश है, एक उम्र दराज देश है, मतलब यहाँ पर संख्या जो है, वो जो लोगों की जो उम्र है वो काफ़ी ज़्यादा बूढ़े होते जा रहे हैं। Israel में भारतीय कामगारों की जो मौजूदगी कोई अभी नई बात तो है नहीं कि अभी जा रहे हैं, अभी दस हज़ार मांग लिए, अभी चले गए, नहीं, इस बहुत पहले से यहाँ पर भारतीय जो है वो जाते जा रहे हैं। पिछले अक्टूबर में देश में काम करने वालों की एक अनुमानित एक एस्टिमेट फिगर माने ना तो अट्ठारह हज़ार भारतीयों में से जो अधिकांश यानी लगभग चौदह हज़ार बुजुर्ग इजराइलों की देखभाल करने में लगे हुए थे।
अठारह हज़ार लोग गए हुए थे भारत से Israel के अंदर, जिसमें से चौदह हज़ार तो बुजुर्ग जो इजरायली उनकी देखभाल करने में लगे हुए थे। अब इतनी बड़ी संख्या, देखिए इतनी बड़ी संख्या के अंदर भारतीय जो है यहाँ पर बुजुर्गों की एक तरीके से देखभाल कर रहे हैं, उनकी केयर, केयर गिवर्स हैं वो एक तरीके से। अब Israel जैसे उम्रदराज देशों में नर्सिंग ने लंबे समय से भारत के लिए अच्छे वेतन वाले करियर के अवसर प्रदान किए हैं। अब नर्सिंग, नर्सिंग आपको पता है सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? केरल के अंदर। तो केरल के ही यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर गए हुए हैं। एक देखभाल करता है यानी जो केयर गिवर होता है उसकी वीज़ा, भाई ऑब्वियसली वो वीज़ा जाएगा, वीज़ा लगवाएगा, तो वीज़ा जो एजेंसी होती हैं उनके द्वारा जो फीस ली जाती है वो कुल टोटल जो है वो दस लाख उनको जाके पड़ती है। इतना ज़्यादा महंगा पड़ता है इनको ये भी, अगर उनको केयर गिवर यानी ऐसा नर्सिंग वाला वीज़ा चाहिए तो। लेकिन अगर लेकिन यहाँ पर देखिए दस लाख के साथ इनको क्या-क्या मिलता है। यहाँ पर जो लोग गए हैं न, नर्सिंग का भी उनके पास अच्छा खासा अनुभव है, उनके पास वो पढ़ाई की हुई है उन्होंने, तो वो क्या करते हैं, देखभाल कार्यकर्ता मुफ्त भोजन, मुफ्त आवास, स्वास्थ्य देखभाल और ओवर टाइम वेतन सहित इन सबको मिलाकर भाई साहब एक लाख रुपया प्रति महीना वो कमा के लेके आते हैं। तो देखिए वो दस महीने में कंप्लीट कर लेगा ये दस साल, दस लाख रुपया तो वो आसानी से, और वो कितने टाइम से काम करते आ रहे हैं। अब ये तो हो गया दस लाख रुपया वीज़ा लगता है अगर वो इस तरीके के हेल्थ केयर सेक्टर में जा रहा है। अगर वो हेल्थ केयर सेक्टर में नहीं जा रहा, एक नॉन केयर गिवर वीज़ा उसे चाहिए तो वो थोड़ा सस्ता पड़ता है, वो चार लाख रुपए में पड़ता है। लेकिन देखिए केरल में भी, केरल के कुछ श्रमिकों ने जो Israel में है ये इंडियन एक्सप्रेस को ये बात बताई है कि दस लाख का कौन सा पड़ता है, चार लाख का कौन सा पड़ता है। आप सोचें कि कहीं लिखा हुआ है क्या, ये बताया गया है कुछ, द इंडियन एक्सप्रेस में ये बात ये पब्लिश की गई है। कृषि कार्य भी अधिक खतरनाक है, जैसा कि आपने देखा Nibin Maxwell की मृत्यु से पता चलता है। हाँ देखिए ये जो केयर गिवर की जॉब है वो कहीं ना कहीं सही मानी जाती है, क्योंकि ये ज़्यादातर जो लोग हैं वो अत्यधिक संरक्षित शहर में घर के अंदर रहते हैं, तो यहाँ पर इनके ऊपर हमला होने की इतनी बात नहीं होती। तो ये हो गया आपके सामने स्वास्थ्य के अंदर। अभी दस हज़ार मैंने आप लोगों के सामने बता ही दिया कि दस हज़ार लोगों के एक रिक्वायरमेंट मांगी गई थी और भारत से बहुत सारे लोग जो Israel के अंदर काम करने के लिए गए भी थे। तो Israel के अंदर देखिए पेमेंट अच्छी है, लेकिन हमें ये सोचना चाहिए, हमारी सरकार को ये सोचना चाहिए दस हज़ार लोग हमने बाहर भेजने के लिए क्या हमारे देश के अंदर हम वो एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं कर सकते? क्या हम अब टाइम नहीं आ गया है कि हमारे जो देश के लोग हैं वो बाहर जा रहे हैं, उनको वो सैलरी यहाँ नहीं प्रोवाइड हो रही है, तो क्या कमी रह रही है, उन कमियों को दूर नहीं किया जाना चाहिए? ये देखने वाले, क्योंकि बहुत सारे एक अमानवीय व्यवहार भी किया जाता है, केवल पैसे के लिए चले जाएंगे लेकिन उनके साथ जो दुर्व्यवहार होता है, बहुत सारी जगह पे आपने देखा होगा कि बताया जाता है, आप दुबई के बारे में सुन लीजिए या नो साउथ कोरिया के बारे में सुन लीजिए, जापान के बारे में सुन लीजिए, जैसे उनके साथ व्यवहार किया जाता है, जैसे उनको नाम से बुलाया जाता है, तो कितना ज़्यादा दुर्व्यवहार उनके साथ होता है, एक पक्षपात उनके साथ किया जाता है, भेदभाव उनके साथ बरता जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आज के टाइम में समझने की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
देखिए, अपना स्वाभिमान जो है या अपना सम्मान जो है वो सबसे पहले ऊपर रखने की ज़रूरत है। हाँ, कभी कोई हालात आ जाते हैं कि हमें जाना पड़ता है, लेकिन एक अपने स्वाभिमान को साइड में रखते हुए जैसे वहाँ पे जाते हैं, लेकिन बावजूद उनके उनकी मौत हो रही है, तो ये बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाला विषय है। अब यहाँ पर एक फैसल खान है, ए के ए बाबा व्लॉग करके हैं, यूट्यूब पे व्लॉग बनाते हैं। इन्होंने कुछ चीज़ें बोली कि बोला ये कि ये जो टाइम है ये सितंबर 2023 में अपनी वीडियो जो है वो यूट्यूब पर अपलोड करते हैं, जिसमें ये बोला कि ये जो टाइम है इजरा Russia के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप यहाँ पर इनके लिए आएंगे, Russia के अंदर आएंगे और इनका साथ देंगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देंगे। जैसे यहाँ पर आपको परमानेंट रेजिडेंसी दे सकते हैं, आपको अलग-अलग वीज़ा यहाँ पर मिल जाएंगे, यहाँ पर आएंगे तो एक अच्छा खासा अमाउंट आपको मिलेगा। तो इस तरीके के जो बात इन्होंने बोली तो काफ़ी सारे जो लोग हैं इस बात से प्रभावित होकर Russia के अंदर चले गए। देखिए यहाँ पर यह बात लिखी हुई है, ये जो इन्होंने ग्लिब टॉक जो की है, ये लुभानी जो बातें इन्होंने की हैं, जिससे क्या हुआ काफ़ी सारे भारतीय जो है इसके अंदर फंस गए, including thirty year old Telangana resident Mohammad Afsan भी इसके अंदर शामिल थे। अब यहाँ पर ये Russia के अंदर काम करने चले गए, एक सिक्योरिटी वर्क सिक्योरिटी मैन के तौर पे इनको बताया गया था, लेकिन इनको क्या किया गया, जो वॉर चल रहा था Russia यूक्रेन वॉर, उसके अंदर इनको धकेल दिया गया, जिससे क्या हुआ भाई साहब, काफ़ी सारे लोगों की जान गई है, भारतीयों की जान गई है वहाँ पर। तो ये हालात हमें देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके के जो आपके सामने बोल रहे हैं, तो इन सब के आपको समझने की, सचेत रहने की जरूरत है। देखिए सरकार अपना काम कर रही है, डेफिनेटली कर रही है। सीबीआई ने जिस तरीके के इन एजेंट्स को कहा है कि आप जिस तरीके से लोगों को लुभा कर यहाँ पर वॉर के अंदर धकेल रहे हैं, इनके ऊपर डेफिनेटली कार्रवाई की जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं कि सारा काम सरकार ही कर डालेगी, आप कुछ नहीं करेंगे, आपको भी सचेत रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का ये जो टॉपिक है वो आप लोगों के बहुत ज़्यादा काम आएगा। इसके लिए पीडीएफ मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक दिया मिलेगा, लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर भी कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.